हेलो माय फ्रेंड्स, आप सभी का अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा वीडियो का टॉपिक जो है वो ये है कि हम गार्डनिंग शुरू कैसे करें, क्योंकि मेरे पास बहुत ही ज़्यादा कमेंट्स इसी टॉपिक पे आ रहे हैं। उन्होंने मेरा gardenoverview देखा है और शायद कुछ नए जो हैं लोग हैं जो बिल्कुल भी गार्डनिंग कुछ भी नहीं जानते हैं, उनको लग रहा है कि हम गार्डनिंग एटलीस्ट शुरू कैसे करें। तो आज का वीडियो यही होने का होने वाला है कि how to start gardening, मतलब हम गार्डनिंग कैसे स्टार्ट करें। तो इसमें से फ्रेंड्स वैसे तो कई टॉपिक्स हैं और वैसे मेरे पास कमेंट्स तो इस टाइम कई टॉपिकों पे आ रहा है, पर फ्रेंड्स मैं वही टॉपिक पहले बनाने की कोशिश कर रही हूँ जो मुझे ज़्यादा ज़रूरी लग रहा है, क्योंकि कई फ्रेंड्स का सबसे ज़्यादा कमेंट यही हो रहा है कि हम गार्डनिंग कैसे स्टार्ट करें और हमने क्या प्लांट लगाएं, कैसे क्या करें। तो मुझे ये टॉपिक इस टाइम ज़्यादा यूज़फुल लग रहा है कि आप लोग को हेल्प मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और फ्रेंड्स मैं आज आपको एकदम कॉर्नर में नज़र आ रही हूँ, मतलब नज़र नहीं, मैं <laughs> वीडियो जो है एकदम कॉर्नर से इसलिए बना रही हूँ क्योंकि मेरे यहाँ आपको पता है कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, तो उसकी वजह से उधर बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस है और बहुत ज़्यादा नॉइस आएगी। तो चलिए वो सब बातें हो गई, अब चलिए स्टार्ट करते हैं कि हम गार्डनिंग स्टार्ट एटलीस्ट स्टार्ट कैसे करें। तो फ्रेंड सबसे पहले मैं बता दूँ, इस आर्टिकल के अंदर में कई टॉपिक्स आते हैं। पहला जो मैंने रखा हुआ वो है समय। जी हाँ फ्रेंड्स, टाइम का इसमें बहुत ही ज़्यादा महत्व है। दूसरा है पौधों का चयन, तीसरा है हमारा पॉट का चयन, और ऐसे ही कुछ केयर्स और टिप्स हैं जो आपको बहुत ही ज़्यादा जानने के लिए ज़रूरी हैं। तो सबसे पहले मैंने समय क्यों रखा है, क्योंकि अभी जो मुझे कमेंट्स आ रहे हैं वो इसी टॉपिक पे आ रहे हैं कि हम गार्डनिंग क्या कैसे स्टार्ट करें मैम, और मुझे आपका गार्डन बहुत अच्छा लग रहा है, मुझे भी लगता है कि हम भी अपने बालकनी में थोड़े से प्लांट लगा लें और थोड़े से पौधे लगा लें फ्लावर वाले, तो हम कौन-कौन से पौधे ले आएँ। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी मैं कहूँगी, अब अगर आपने अभी तक कोई भी प्लांटेशन नहीं किए तो अभी एक महीना और रुक जाएँ, क्योंकि अगर आप बिगनर्स हैं तो आपको बिल्कुल भी नहीं पता, आपको नहीं पता है कि कैसे आपको प्लांटिंग करनी है, कैसे सॉइल तैयार करनी है, तो आप एकदम नए हैं और ये समय गार्डनिंग के लिए बहुत सुटेबल नहीं है। जिसको पता होता है वो तो गार्डनिंग इस टाइम कर लेता है, वो इस टाइम प्लांट भी नर्सरी से लेकर आता है और वो प्लांटिंग भी कर लेता है, पर जो नए होते हैं उनसे इस टाइम प्लांट सर्वाइव नहीं होंगे और अगर आप सर्वाइव नहीं करा पाएंगे तो आप निराश हो जाएंगे और आप गार्डनिंग फिर से बंद कर देंगे। तो गार्डनिंग स्टार्ट करने के लिए जो बहुत ही अच्छा मौसम होता है बिगनर्स के लिए, वो मैंने तीन कैटेगरी रखी है और बहुत ही अच्छा है। पहला तो आपका जनवरी मिड से स्टार्ट हो जाएगा, मतलब अभी जनवरी, और ये आपके एरिया के मौसम पे डिपेंड करता है, कहीं कहीं गर्मी थोड़ी सी बसंत जैसे लग जाए, मतलब मैं जनवरी मिड बोल रही हूँ तो हो सकता है वो फरवरी भी हो सकता है, बसंत आपके यहाँ जब आ जाए, जब आपको लगे कि बसंत सी बाहर आ गई, चारों तरफ फ्लावर्स आपको ब्लूम होते हुए नज़र आएंगे, पतझड़ का मौसम, पत्ती पीली होके गिरने लगेंगी, ऐसे मौसम में जब फरवरी का मौसम गार्डनिंग के लिए बहुत ही अच्छा होता है और ख़ास करके बिगनर्स के लिए। आप कोई भी प्लांट लेकर आएंगे, आपको कुछ भी नहीं पता है, आप धीरे से प्लांट के को निकालेंगे और रिपोर्ट कर देंगे तो भी आपसे प्लांट लग जाएगा।
दूसरा जो मौसम होता है वो जून जुलाई के पास में आता है और लगभग सितंबर तक रहता है। वो रेनी सीज़न, जब भी आपके यहाँ बरसातें शुरू हो रही वाली होती हैं और जब तक बरसातें ख़त्म नहीं हो जाती है, वो मौसम आपके लिए बहुत ही अच्छा होता है प्लांटिंग करने के लिए, अपना गार्डन सेटअप तैयार करने के लिए। तीसरा जो मौसम है वो सितंबर से लेके लास्ट वीक, सितंबर लास्ट वीक से अक्टूबर मिड तक, ये मौसम गार्डनिंग के लिए बहुत ही अच्छा है। तो अगर आप बिगनर्स हैं तो यही तीन जो मैंने आपको सीज़न बताए इसमें गार्डनिंग स्टार्ट करिए। और बिल्कुल इस टाइम आप गार्डनिंग स्टार्ट मत करिए, क्योंकि अगर आपको नहीं पता है प्लांट कैसे रखने हैं, प्लांट को कहाँ धूप चाहिए, कितना धूप चाहिए, अगर आप ये सब चीज़ों का ध्यान नहीं रखेंगे प्लांट आपके ब्लूम भी नहीं होंगे और वो सर्वाइव भी नहीं करेंगे, क्योंकि इस टाइम फॉग गिरती है, उससे अगर आपको, क्योंकि आपको नहीं पता होगा कि आपके पौधों को कितनी धूप चाहिए, कितना ठंड वो बर्दाश्त कर सकते हैं, कैसे डेलिकेट प्लांट हैं। आप बस नर्सरी में जाएंगे, जो बिगनर्स होते हैं वो यही गलती करते हैं, वो नर्सरी में जाते हैं, फ्लावर ब्लूम हुए दिखते हैं उनको और वो ले लेते हैं। तो ये गलती आप मत करिए, अभी एक महीना रुक जाइए, उसके बाद आप प्लांटिंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो दूसरा जो मैंने टॉपिक लिया हुआ है वो ये लिया है कि गमलों का चयन। तो आप बिगनर्स हैं, जाहिर सी बात है आप बिगनर्स हैं तो आपको नहीं पता है कि आपके प्लांट को पानी कितना चाहिए, सन की रिक्वायरमेंट क्या है, और बहुत कुछ इसमें होते हैं। बहुत लेंदी हो जाएगा वीडियो अगर मैं पूरा ही डिटेल में समझाऊंगी। अलग अलग टॉपिक पे अगर आप कहेंगे तो मैं अलग अलग टॉपिक पे अलग अलग से वीडियो बना दूंगी। तो पॉट जब भी आप बिगनर्स जो हैं सेलेक्ट करें तो क्ले पॉट का सेलेक्ट करें। आप बिल्कुल भी गलती नहीं करें इस तरीके के प्लास्टिक पॉट में लगाने की, क्योंकि आपको बिल्कुल भी नहीं पता होता है कि आपको पानी कितना देना है और कैसी सनलाइट इस टाइम आपको मिल रही है। आप क्ले पॉट में लगाइए, आपके लिए बेस्ट है। वो समय जो ये अब आएगा ना, तो आप एक डेढ़ साल में बिल्कुल परफेक्ट हो जाएंगे। मैं ये आपको गारंटी के साथ में कह रही हूँ कि अगर आपने प्लांटिंग इस फरवरी से स्टार्ट करी तो बिल्कुल अगले फरवरी आते आते तक एकदम आप एक्सपर्ट हो जाएंगे। अपने प्लांट्स को आप जानने लगेंगे, उनको कैसी धूप चाहिए, उनको क्या खाना चाहिए, उनको कब पानी चाहिए, ये सारा कुछ आपको पता हो जाने वाला है। पर स्टार्टिंग आप क्ले पॉट से करें, ज़्यादा ना लगाएं, थोड़े ही प्लांट लगाएं, पहले उनकी टेंडेंसी को समझें। तो प्लांटिंग आप क्ले पॉट से करें, क्योंकि जब अभी समर आ रहा है, आप फरवरी से स्टार्ट करेंगे प्लांटिंग करना, तो जाहिर सी बात है दो ही महीने में बहुत तेज़ गर्मी हमारे नॉर्थ एरिया में बहुत तेज़, जानते ही आप, गर्मियाँ स्टार्ट हो जाएंगी। तो उस कंडीशन में अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो आपका प्लांट डाई हो जाएगा और आप फिर से वही निराशा बहुत जल्दी लगती है बिगनर्स को। तो ये बात का आप ध्यान रखें, सेलेक्ट आपको क्ले पॉट करना है। और तीसरा टॉपिक जो मुझे काफ़ी कमेंट आ रहा है कि हम कौन से प्लांट लें, तो देखिए फ्रेंड्स, वही बात मैं फिर कहूँगी, समय का अभी कोई भी प्लांट लेने का सही वक्त नहीं है। तो बिल्कुल एक महीना आप रुकेंगे तो आपको अब वो प्लांट सेलेक्ट करने हैं जो प्लांट पेरिनियल होने के साथ में थोड़े हार्डी होते हैं। अगर आप फ्लावरिंग प्लांट की बात करें तो फ्लावरिंग प्लांट में आप ले सकते हैं अलमांडा, लो मेंटेनेंस है और अलमांडा में कई वैरायटी आती है फ्रेंड्स। और मैंने शायद इस पर एक वीडियो किया हुआ है कि बिगनर्स को कौन-कौन से प्लांट्स लगाने चाहिए जिससे वो सक्सेस रेट और उनको फ्लावरिंग काफ़ी ज़्यादा मिल सके। तो आप अलमांडा से शुरू कर सकते हैं। गुड़हल ले सकते हैं, पर गुड़हल में वही प्रॉब्लम आती है, थ्रिप्स की प्रॉब्लम आती है, तो आप इससे बच जाइए। तो अगर आप उसकी केयर करें, थ्रिप्स में नीम ऑयल का अगर आप सोल्यूशन हर दस दिन में करेंगे तो कोई भी बात नहीं, गुड़हल भी आप लगा सकते हैं। और पेरेनियल प्लांट की अगर मैं बात करूं, ऐसे ही पेरेनियल प्लांट में आप जो है प्लूमेरिया की कोई भी वैरायटी, इसमें काफ़ी कलर्स वैरायटी आती है, काफ़ी ड्राफ्ट वैरायटी भी अब आने लगी है, तो ये भी बहुत हार्डी प्लांट है, ओलियंडर है। इस तरीके के प्लांट्स जो हैं वो आप ले सकते हैं। आप मेरा वो वीडियो चेक करिए जो मैंने बिगनर्स के लिए बनाया कि कौन कौन से आप प्लांट इंक्लूड कर सकते हैं। सीजनल में अगर आप विनका ले रहे हैं तो विनका, जैसे अभी तो मैं अब विंटर की बात नहीं कर रही हूँ क्योंकि अब विंटर बिल्कुल जाने ही वाला है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं रह गया है हमारे पास विंटर के लिए। जो फ्लावर्स अब हमने लगाए हैं वही ब्लूम करेंगे और वैसी उसी का हमको एंजॉयमेंट करना है। एक महीने बाद हम सब समर की तैयारी करने लगेंगे, एक डेढ़ महीने बाद उनकी सीडलिंग लगानी है और उनके प्लांटेशन की तैयारी करनी है। तो समर में फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा तो फ्लावर्स वैसे ही कोई लिस्ट नहीं होती है, तो उसमें आप विनका अगर ले रहे हैं तो उसमें भी आपको केयर करने की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है। रोज़ मैं कहूँगी अगर आपको रोज़ का कलेक्शन पसंद है तो आप रोज़ जो है देसी वैरायटी वाली लें। स्टार्टिंग आप देसी वैरायटी से करें, जो हार्डी वैरायटी होती है हमारी लोकल वैरायटी। इंग्लिश रोज़ पे तुरंत ही स्विच ना करें आप कि आपने नर्सरी में देखा बहुत सुंदर से बड़े बड़े साइज़ के फ्लावर्स हैं और आपने इंग्लिश रोज़ ले लिया, क्योंकि इंग्लिश रोज़ में कई प्रॉब्लम्स आती है, वो काफ़ी हैवी मेंटेनेंस प्लांट है। आप इंग्लिश रोज़ को मत लगाएं अभी तुरंत में। तो ये पौधों का चयन हो गया। केयर की बात करें, जब भी आप सॉइल तैयार करें तो वेल ड्रेन्ड सॉइल तैयार करें। इसके लिए मेरे चैनल पे वीडियो है कि हम कैसे वेल ड्रेन्ड सॉइल तैयार करते हैं। सॉइल तैयार कर लें, फरवरी आ रही है, नए नए से प्लांट्स लाएं, लगाएं और बिल्कुल उनका केयर कैसे करना है मैंने कई वीडियो बनाई हुई है, फिर भी मैं आपको शॉर्ट में यहाँ पे बता रही हूँ, नहीं तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा लेंदी होने वाला है। आप उनकी हर पंद्रह दिन में गुड़ाई करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। गुड़ाई क्या होती है? डिगिंग। आप बस मिट्टी को किसी चम्मच की सहायता से या फॉक की सहायता से खुरपना, इसको हम बोलते हैं डिगिंग करना। और अगर आप सेपरेट कहेंगे वीडियो कि क्या-क्या से टूल्स चाहिए हमको न्यू जो हमारे gardeners होते gardeners होते हैं उनके लिए, तो मैं टूल्स पे भी एक वीडियो कर दूँगी। तो गार्डनिंग में हमको टूल्स की भी थोड़ी ज़रूरत होती है, बहुत ज़्यादा नहीं, स्टार्टिंग में तो नहीं, पर जब मेरे जैसे आपका गार्डन हो जाता है तो आपको थोड़ी टूल्स की भी ज़रूरत होती है। तो पंद्रह दिन पे आपको गुड़ाई करना बहुत ज़रूरी है। पंद्रह दिन में साफ का स्प्रे, साफ फंजीसाइड, मैं साफ यूज़ करती हूँ इसलिए मेरे मुंह से हमेशा साफ फंजीसाइड ही यूज़ निकलता है। तो आप बेविस्टीन भी ले सकते हैं, ट्राइकोडर्मा भी ले सकते हैं, जो भी आपके एरिया में मिलता हो वो यूज़ करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। उसके साथ में ही आपके पास होना चाहिए नीम ऑयल, उसका भी स्प्रे आपको करते रहेंगे तो आपके प्लांट पे कभी भी डिजीज़ नहीं आएगी। और फर्टिलाइज़र फ्रेंड्स वो बाद की नीड है, पहले आप अपने सॉइल को जैसे मैंने बताया वैसा बना लेंगे तो फर्टिलाइज़र इतनी ज़रूरत नहीं कि आपने तुरंत प्लांटेशन की प्लांटेशन की और फर्टिलाइज़र चाहिए। स्टार्टिंग करिए। मैं यही बोलूँगी, अच्छा है कि आपको मेरे गार्डन से प्रेरणा मिल रही है, क्योंकि कई लोगों ने मुझे यही कहा कि मुझे आपका गार्डन देख के हमें भी अपना गार्डन बनाने का मन कर रहा है। तो बिल्कुल फ्रेंड्स आप भी गार्डन बनाइए, पर ये चीज़ों को ध्यान रखिए। अभी एक महीना मत बनाइए क्योंकि आप बिगनर्स हैं और आपसे प्लांट नहीं लगेंगे तो मैं भी ये नहीं चाहती कि आपका पैसा जाए, आपका समय जाए और आप निराश होएँ। तो बिल्कुल इस चीज़ों का ध्यान रख लें। एक महीने बाद आप अभी गमले ले आएँ, मट्टी भर लें, सब तैयारी कर लें और जैसे ही बसंत की बहार आती है, बसंत आ जाता है और आप ये सारा काम स्टार्ट कर सकते हैं। तो होप है फ्रेंड्स, जिन फ्रेंड का ये बहुत ज़्यादा कमेंट्स थे कि मैं कैसे स्टार्ट करूं, तो उनको थोड़ी तो हेल्प मिली होगी। अगर मुझसे फिर भी कोई टॉपिक छूट रहा होगा तो मैं इसका एक सेकंड पार्ट बनाऊंगी। और उन फ्रेंड को बहुत बहुत सॉरी है फ्रेंड्स जिन्होंने मुझसे काफ़ी डिमांडिंग कुछ और वीडियोस हैं जो मैं करूंगी, पर मुझे लगा कि अगर मैं उनको ये बात नहीं बताऊंगी गार्डनिंग स्टार्ट करने का तो वो हो सकता है नर्सरी इस टाइम जाएं तो रंग बिरंगी नर्सरी हुई ही है, बिल्कुल जैसे हमारा गार्डन हुआ है, तो वैसी नर्सरी भी है, तो आपका मन करेगा आप ले आएंगे तो वो फिर सक्सेस रेट नहीं मिलेगा और आप इस गार्डनिंग से के पथ से ना थोड़ा सा विचलित हो जाएंगे। मैं ये नहीं चाहती। अगर आप गार्डनिंग में लग रहे हैं तो मैं चाहती हूँ ज़िंदगी भर के लिए आप लग जाएं। मैं आपको ऐसी शिक्षा देना चाहती हूँ। तो होप है फ्रेंड्स आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा और आपके लिए हेल्पफुल भी रहा होगा। तो इसी आशा के साथ में मैं आप सबसे ले रही हूँ विदा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलूंगी। Okay my friends, bye bye, happy gardening and be safe.